हेलो दोस्तों, मैं सौरभ आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube channel perfect mobile solution पर। दोस्तों मेरे पास ये जो हैंडसेट है tecno ब्रांड का है, आप देख सकते हैं बैक साइड में ऊपर की तरफ tecno की ब्रांडिंग है और मॉडल नंबर आपको बता देता हूं, मॉडल नंबर है tecno Spark7. ध्यान से सुन लीजिए, मॉडल नंबर है tecno Spark7. ओके, आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं tecno Spark7 का frp bypass करने का तरीका, यानी कि डिवाइस का गूगल अकाउंट लॉक रिमूव करने का सबसे इजी और बिल्कुल लेटेस्ट तरीका। तो दोस्तों अगर आप भी tecno Spark7 यूज़ कर रहे हैं और आपकी डिवाइस frp लॉक है यानी कि गूगल अकाउंट लॉक है, तो मेरी इस वीडियो को ध्यान से देखिए। इस वीडियो को पूरा देखने के बाद बहुत आसानी से घर बैठे बैठे withoutpc विदाउट लैपटॉप बिल्कुल फ्री में आप अपने tecno Spark7 का frp bypass कर पाएंगे, Google account lock without PC without laptop remove कर पाएंगे। एक चीज़ ध्यान दें, आपकी डिवाइस frp लॉक है ये कैसे कंफर्म होगा, तो इसका एक छोटा सा ट्रिक इस वीडियो में मैं आपसे शेयर कर देता हूं। आप ऊपर की तरफ कोने में ध्यान दीजिए तो आपको एक छोटा सा लॉकर शो कर रहा है। ओके, ये लॉकर शो कर रहा है ना, इसका मतलब आपकी डिवाइस frp लॉक है। अगर इस टाइप का लॉकर आपके डिवाइस में शो नहीं करता तो आपकी डिवाइस frp लॉक नहीं होती। लेकिन फिर भी मैं आपको पूरी तरह कंफर्म कर देता हूं कि मेरे पास ये जो डिवाइस है tecno Spark7, ये पूरी तरह से frp लॉक है, यानी कि गूगल अकाउंट लॉक है। तो इसके लिए मैं सिंपल यहाँ स्टार्ट पे क्लिक करूंगा, यहाँ से मैं नेक्स्ट करूंगा, यहाँ से मैं स्किप करूंगा। ओके, और यहाँ देखिए दोस्तों कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे आ चुके हैं। नीचे की तरफ देखिए नेक्स्ट का कोई भी ऑप्शन नहीं है। ओके, तो हमें करना क्या होगा दोस्तों, हमें यहाँ अपने डिवाइस को जल्दी से किसी वाईफाई से कनेक्ट करना होगा, क्योंकि डिवाइस में नेट का चलना जरूरी है। तो यहाँ जल्दी से मैं अपने डिवाइस को किसी वाईफाई से कनेक्ट कर लेता हूँ। डिवाइस हमारी कनेक्ट हो गई दोस्तों। ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं वाईफाई का सिंबल शो कर रहा है। अब आपको करना क्या है, ये बॉक्स है, आप सिंपल इस बॉक्स को चेक करें, उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करें। अब कुछ सेकंड वेट करिए, आपको पूरी तरह कंफर्म हो जाएगा कि मेरे पास ये जो डिवाइस है tecno Spark7, ये पूरी तरह से frp लॉक है, यानी कि गूगल अकाउंट लॉक है। यहां से आपको सिंपल डोंट कॉपी करना है और ये देखिए दोस्तों, फाइनली आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है जब आपकी डिवाइस frp लॉक होती है, यानी कि गूगल अकाउंट लॉक होती है। ओके, अब यहाँ पे दोस्तों अगर ध्यान देंगे तो आपके पास डिवाइस का frp bypass करने के लिए यहाँ पे दो ऑप्शन है। सबसे पहला ऑप्शन वेरीफाई पैटर्न, यानी कि आपको ये पैटर्न वेरीफाई करना होगा। अगर आपको ये पैटर्न पता है तो आप सिंपल ये पैटर्न यहाँ पे ड्रॉ करें। अगर आपने सही पैटर्न ड्रॉ किया तो डिवाइस आपकी बहुत आसानी से अनलॉक हो जाएगी। एक चीज और ध्यान दें, यहाँ पे वेरीफाई पैटर्न का ऑप्शन है तो यहाँ पे वेरीफाई पिन या वेरीफाई पासवर्ड का भी ऑप्शन हो सकता है। वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने अपने डिवाइस में सिक्योरिटी के तौर पे क्या डाल रखा है। ओके, चूंकि वेरीफाई पैटर्न का ऑप्शन है और पैटर्न हमें नहीं पता है। अब हम सेकंड ऑप्शन की बात करते हैं। सेकंड ऑप्शन बिल्कुल नीचे की तरफ देखिए ब्लू कलर का लिखा है use my Google account instead.
तो मैं सिंपल इस ऑप्शन पे क्लिक करता हूं। अब कुछ सेकंड वेट करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे लिख के आएगा वेरीफाई योर अकाउंट। आगे चल के डिवाइस का frp bypass करने के लिए आपको इस डिवाइस का गूगल अकाउंट यहाँ पे वेरीफाई करना होगा। आप देख सकते हैं वेरीफाई योर अकाउंट का ऑप्शन आ गया। तो अगर आपको इस डिवाइस का गूगल अकाउंट पता है तो आप सिंपल ईमेल और फोन में एंटर कर दें, नीचे से नेक्स्ट कर दें। अगर आप सही गूगल अकाउंट एंटर करेंगे तो डिवाइस आपकी बहुत आसानी से अनलॉक हो जाएगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली डिवाइस का गूगल अकाउंट भी हमको नहीं पता है। तो जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया, इस वीडियो को ध्यान से देखिए, वीडियो का कोई भी स्टेप आप स्किप नहीं करिएगा। मेरी इस वीडियो को देखने के बाद बहुत आसानी से घर बैठे बैठे withoutpc विदाउट लैपटॉप आप अपने tecnospark7 का frp bypass कर पाएंगे। ओके, तो अब देखिए आपको करना क्या है। सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या होगा, आपको एक सिम कार्ड लेना है। कोई भी आप सिम कार्ड ले लें, एयरटेल, बीएसएनएल, जियो, वीआई, कोई भी सिम कार्ड। आपको इस सिम कार्ड में सिम पिन लॉक एक्टिव कर लेना है। ओके, अब अगर आपको नहीं पता है कि कैसे किसी भी सिम कार्ड में सिम पिन लॉक एक्टिव करते हैं तो ऊपर दिए हुए आई बटन पे क्लिक करिए, इस वीडियो को देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि कैसे किसी भी सिम कार्ड में सिम पिन लॉक एक्टिव करना है। ओके, तो मैं क्या करूंगा दोस्तों, सबसे पहले तो हम यहां से बिल्कुल बैक आएंगे। आपको यहां से बिल्कुल बैक चले आना, बिल्कुल होम स्क्रीन पे। ओके, तो अभी आपको करना क्या, सिंपल इस सिम कार्ड को इस डिवाइस में इंसर्ट करना है। तो यहाँ से मैं सिम कार्ड, जो ये टूल है, टूल की हेल्प से ये सिम ट्रे को मैंने बाहर किया और ये सिम कार्ड को मैं इंसर्ट करूंगा। ध्यान रहे दोस्तों, जो भी सिम कार्ड आपको यूज करना है उसमें सिम पिन लॉक एक्टिव होना चाहिए, ठीक है। तो ये सिम कार्ड को मैं इसमें इंसर्ट करता हूं। जैसे ही इंसर्ट करूंगा दोस्तों तो आप देखेंगे यहाँ पे डिस्प्ले पे एंटर सिम पिन का मैसेज आ जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए मैंने सिम कार्ड को इंसर्ट किया। ओके, आप देख सकते हैं एंटर सिम कार्ड का मैसेज आ गया, ठीक है। अब देखिए आपको करना क्या है। अब सिंपल यहाँ पे लिखा है इमरजेंसी, आप सिंपल इमरजेंसी पे क्लिक करें। इमरजेंसी पे क्लिक करने के बाद आपको ऊपर की तरफ मिलेगा इमरजेंसी इंफॉर्मेशन। आप इमरजेंसी इंफॉर्मेशन पे दो बार क्लिक करें, ठीक है। जैसे ही दो बार क्लिक करेंगे तो ये इंटरफेस शो करेगा। अब ऊपर की तरफ देखिए आपको ये आइकन मिलता है, आप सिंपल इस आइकन पे क्लिक करें। जैसे ही इस आइकन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए ये एंटर सिम पिन का मैसेज आ गया, ठीक है। अब आपको करना क्या है, सिम कार्ड को बाहर निकाल लेना, ठीक है। तो मैं सिंपली करता क्या हूँ, सिम इजेक्टर टूल की हेल्प से सिम कार्ड को बाहर निकाल लेता हूँ, ठीक है। ये देखिए सिम कार्ड को मैंने बाहर निकाला, ठीक है। जब सिम कार्ड को बाहर निकालेंगे दोस्तों तो कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अब देखिए आगे आपको करना क्या है। यहाँ पे लिखा है ऐड कॉन्टैक्ट, आप सिंपल ऐड कॉन्टैक्ट पे क्लिक करें। जैसे ही ऐड कॉन्टैक्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए दो कॉन्टैक्ट आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। ये ग्रीन कलर का, ये ब्लू कलर का। आपको करना क्या है, ब्लू कलर वाले कॉन्टैक्ट को कंटिन्यू प्रेस करके रखना है, ठीक है। तो आप अपनी एक फिंगर ले जाएं और इसे कंटिन्यू ऐसे प्रेस करके रखें। ऐसा करेंगे दोस्तों तो ये देखिए कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अभी आपको करना क्या है, यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलता है परमिशंस का, तो आप सिंपल परमिशंस पे क्लिक करें। परमिशंस पे क्लिक करने के बाद ऊपर की तरफ देखिए आपको एक सर्च बॉक्स मिलता है, आप सिंपल इस सर्च बॉक्स पे क्लिक करें। ओके, जैसे ही सर्च बॉक्स पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए सर्च सेटिंग करके ये बॉक्स आपको शो करेगा और आपके डिवाइस का कीबोर्ड ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब आपको करना क्या है, इस बॉक्स में सिंपल टाइप करना है ऐप्स। आप डिस्प्ले पे देख सकते हैं तो बिल्कुल सेम टाइप करिएगा। तो यहाँ पे हमने सिंपल टाइप कर दिया ऐप्स। ओके, जैसे ही ऐप्स टाइप करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलता है डिफॉल्ट ऐप्स का, तो आप डिफॉल्ट ऐप्स पे क्लिक करें। डिफॉल्ट ऐप्स पे क्लिक करने के बाद आपको सिंपल क्लिक करना है ऐप सेटिंग्स पे, तो आप ऐप सेटिंग्स पे क्लिक करें। जैसे ही ऐप सेटिंग्स पे क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे दोस्तों आपके डिवाइस में बाय डिफॉल्ट जो एप्लीकेशंस की लिस्ट है, देखिए सारे एप्लीकेशंस की लिस्ट आपको यहाँ पे शो करने लगेगी, ठीक है। आपको करना क्या है, आप बिल्कुल नीचे आ जाएं। बिल्कुल नीचे आएंगे तो यहाँ पे एक एप्लीकेशन आपको मिलता है दोस्तों एक्स शेयर, ये रहा, आप इस पर क्लिक करें। एक्स शेयर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए ओपन का ऑप्शन है, आप सिंपल ओपन पे क्लिक कर दें। जैसे ही ओपन पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए एक्स शेयर एप्लीकेशन ओपन हो गया। आपको इसे सेटअप कर लेना है, तो इसके लिए सिंपल एग्री पे क्लिक करें। यहाँ परमिशन है तो जो भी परमिशन आए याद रहे आपको सिंपल अलाउ करते रहना, ठीक है। तो आप यहाँ ऊपर से इसे अलाउ करिए, इसे सेटअप कर लेते हैं। लेफ्ट से राइट आप ऐसे इसे स्लाइड करें, बाद में आप सिंपल इस एरो पे क्लिक कर दें। यहाँ से आपको इंटर एक्स शेयर पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो अब देखिए दोस्तों एक्स शेयर एप्लीकेशन पूरी तरह से सेट हो गया और हमारे डिवाइस में ओपन हो गया, ठीक है। अब इस एप्लीकेशन के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। ये एप्लीकेशन बिल्कुल शेयरिट की तरह वर्क करता है, यानी कि इस एप्लीकेशन का यूज करके आप किसी भी डिवाइस में डेटा सेंड कर सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं, जैसे कि एप्लीकेशन, वीडियोस, कुछ भी आप सेंड कर सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं, ठीक है। तो अब दोस्तों इस डिवाइस का वर्क फिनिश हो गया। अब आपके पास होना चाहिए कोई अनदर एंड्रॉयड डिवाइस, किसी भी ब्रांड की कोई भी एक दूसरी डिवाइस आप ले लें, ठीक है। तो ये देखिए मैंने एक दूसरी डिवाइस ले ली है, ठीक है। अब देखिए इस डिवाइस में आपको करना क्या है। अब एक्स शेयर एप्लीकेशन आपको सेम इस डिवाइस में इंस्टॉल करना है, ठीक है। तो इसके लिए आप सिंपल इस डिवाइस में प्ले स्टोर ओपन करें। ओपन करने के बाद ऊपर की तरफ सर्च बॉक्स है, इस सर्च बॉक्स पे क्लिक करें और यहाँ पे आप सिंपल टाइप कर दें एक्स शेयर। डिस्प्ले पे आप देख सकते हैं, तो बिल्कुल मैंने सेम टाइप किया एक्स शेयर और नीचे से मैं सर्च कर लूंगा। तो ये देखिए दोस्तों एक्स शेयर एप्लीकेशन यहाँ पे शो किया, मैं सिंपल इसे इंस्टॉल कर लूंगा। ओके, तो ये एप्लीकेशन इंस्टॉल हो रहा है, अभी डाउनलोड होगा उसके बाद इंस्टॉल होगा। अभी के लिए इसे मैं मिनिमाइज करता हूं, ठीक है। अब आपको करना क्या है दोस्तों, इस डिवाइस में क्रोम ब्राउजर ओपन करना है, ठीक है। तो ये रहा क्रोम ब्राउजर, मैं क्रोम ब्राउजर को ओपन करता हूं, ठीक है। ओपन करने के बाद ऊपर की तरफ सर्च बॉक्स है, आप सिंपल इस सर्च बॉक्स पे क्लिक करें और अब दोस्तों यहाँ पे आपको टाइप करना है वी एन रोम। डिस्प्ले पे आप देख सकते हैं, तो बिल्कुल सेम टाइप करिएगा। तो यहाँ पे मैं सिंपल टाइप कर देता हूँ V N ROM. Okay, V N ROM type करने के बाद दोस्तों आपको सिंपल यहाँ नीचे से एंटर करना है, तो आप सिंपल यहाँ से एंटर कर दें, ठीक है। गूगल में मैंने टाइप किया वी एन रोम, तो ये देखिए ये सर्च रिजल्ट आपके सामने आ जाएगा। आपको करना क्या है, बिल्कुल पहली वाली वेबसाइट, ये देखिए bypass गूगल अकाउंट 2022, आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो आप देखेंगे वी एन रोम की मेन वेबसाइट आपके डिवाइस में ओपन हो जाएगी। और ओपन होगी दोस्तों तो यहाँ पे नीचे की तरफ देखिए बहुत सारे एप्लीकेशन की लिस्ट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, ठीक है। आपको करना क्या है, आपको इन सारे एप्लीकेशन में से दो एप्लीकेशन अपने डिवाइस में डाउनलोड करना है, ठीक है। तो सबसे पहला एप्लीकेशन कौन सा है, सबसे पहला एप्लीकेशन है दोस्तों Android eight nine ten G A M, ये वाला एप्लीकेशन, ठीक है। आपको इसे डाउनलोड करना है। तो डाउनलोड करने के लिए सिंपल आप इस एप्लीकेशन पे क्लिक करें। ये देखिए एडवर्टाइज आ गया, ठीक है। तो एडवर्टाइज आ जाता है तो आपको एक पॉइंट बैक आना है, ठीक है। बैक आने के बाद आपको एंड्रॉयड 8 9 10 वाला एप्लीकेशन डाउनलोड करना था, तो आप सिंपल इस पर क्लिक करें।
ये देखिए ऊपर की तरफ डाउनलोडिंग फाइल, ये डाउनलोड होने लगा। ओके, अब उसके बाद सेकंड एप्लीकेशन कौन सा वो मैं आपको बता देता हूँ। सेकंड एप्लीकेशन है दोस्तों F R P bypass dot A P K, ये वाला एप्लीकेशन, ठीक है। आपको इसे डाउनलोड करना है, तो इसे डाउनलोड करने के लिए सिंपल आप इस पर क्लिक करें और ये देखिए ये भी हमारा जो एप्लीकेशन है डाउनलोड हो गया। ओके, अब एक चीज़ ध्यान दें, ये एप्लीकेशन डाउनलोड होके जाते कहाँ हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। ये एप्लीकेशन डाउनलोड होके आपके डिवाइस के फाइल मैनेजर में डाउनलोड वाले फोल्डर में जाते हैं, ठीक है। ओके, अब देखिए आपको करना क्या है। अब इसे मैं मिनिमाइज करता हूँ। मिनिमाइज करने के बाद आपने इस डिवाइस में एक्स शेयर एप्लीकेशन जो है कि इसमें इंस्टॉल किया था, ठीक है, आपको उसे ओपन करना है। तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों इस लिस्ट में तो आपको एक्स शेयर एप्लीकेशन दिखेगा, ये देखिए एक्स शेयर, आपको इसे ओपन करना है। तो आप इसे यहाँ से ओपन करें, ठीक है। ओपन करने के बाद आपको इसे सेटअप कर लेना है। तो यहाँ से एग्री एंड कंटिन्यू, परमिशंस जो भी आएंगे तो बार बार मैं आपको रिपीट करता हूं, परमिशंस को आपको सिर्फ अलाउ करना है। ओके, तो आप यहां से इसे अलाउ करिए। ओके, यहां से इसे कट करिए, ठीक है। अब देखिए आपको करना क्या है, यहां पे ग्रांट परमिशन का ऑप्शन आ गया, आप ग्रांट परमिशन पे क्लिक करें। यहां से ऑफ है ना, आपको ये परमिशन ऑफ है, इसे ऑन करना है, तो आप इसे यहां से ऑन करिए, उसके बाद बैक आइए, ठीक है। अब देखिए आपको करना क्या है। अब दोस्तों जो दो एप्लीकेशन आपने डाउनलोड किए थे वो दोनों एप्लीकेशन एक्स शेयर का यूज करके आपको ये जो tecno वाली डिवाइस है इसमें सेंड करना है। तो कैसे सेंड करेंगे, उसके लिए सिंपल ऊपर की तरफ देखिए सेंड का ऑप्शन है, तो आप सिंपल सेंड पे क्लिक करें, ठीक है। मैंने बताया था कि सारे एप्लीकेशंस जो आप डाउनलोड करते हो वो आपके फाइल मैनेजर में डाउनलोड वाले फोल्डर में जाते हैं। तो ऊपर की तरफ फाइल है, आप सिंपल फाइल पे क्लिक करें। उसके बाद आपको फोन स्टोरेज पे क्लिक करना है और यहाँ पे मिलेगा आपको डाउनलोड वाला फोल्डर, ये देखिए डाउनलोड, ठीक है, आप डाउनलोड पे क्लिक करें। अब यहाँ इस लिस्ट में देखेंगे दोस्तों तो आपको दोनों एप्लीकेशन शो करेंगे, ये देखिए एंड्रॉयड 8 9 10 और frpbypass। आपको इन दोनों एप्लीकेशन को चेक कर लेना है। ओके, उसके बाद आप सिंपल यहाँ सेंड पे क्लिक कर दें। जैसे ही सेंड पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए सारे परमिशंस यहाँ पे जो कि आपको अलाउ करने को बोल रहा है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया ना कि सारे परमिशंस को आपको अलाउ करना है, तो आप सिंपल यहाँ अलाउ पे क्लिक करिए, ऑफ है इसे ऑन करिए, उसके बाद बैक आइए, ठीक है। यहां से आप इसे अलाउ करिए, ऑफ है इसे ऑन करिए, बैक आइए। यहां पे देखिए ओपन का ऑप्शन है, यानी कि आपके डिवाइस का वाईफाई ओपन है, तो आप यहां ओपन पे क्लिक करिए, ठीक है। ये देखिए ये ऑफ है, आप इसे ऑन करिए, उसके बाद बैक आइए, ठीक है। ये हॉट स्पॉट आपके डिवाइस का ओपन है, आप यहाँ ओपन पे क्लिक करिए। उसके बाद आपको पर्सनल हॉट स्पॉट यानी कि इस डिवाइस का हॉट स्पॉट ऑन है, ठीक है, तो इसे ऑफ करना होगा, तो यहाँ पर्सनल हॉट स्पॉट पे क्लिक करिए। ये देखिए ऑन है ना, आप इसे ऑफ कर दीजिए यहाँ से, उसके बाद ऑफ हो गया, उसके बाद बैक आइए, ठीक है, और बैक आइए। यहाँ पे देखिए क्यूआर कोड शो करेगा, ये देखिए क्यूआर कोड शो कर दिया, ठीक है। अब आपको इसमें इस डिवाइस से मैं सेंड कर रहा हूं, इस डिवाइस में रिसीव करना है, ठीक है। तो आपको सिंपल यहाँ रिसीव का ऑप्शन मिलता है, आप सिंपल रिसीव पे क्लिक करें। ओके, जैसे ही रिसीव पे क्लिक करेंगे तो यहाँ भी परमिशन आ गया, आपको सिंपल परमिशन को यहाँ से अलाउ कर देना है, ऊपर से आप अलाउ करिए, ठीक है। अब ये देखिए क्यूआर स्कैनर यहाँ पे ओपन हो गया। अब आपको सिंपल ये जो, अ, क्यूआर कोड है इसे स्कैन कर लेना, ठीक है। तो मैं सिंपल यहाँ इसे स्कैन कर लेता हूं।
ओके, ये देखिए दोस्तों, जब मैंने स्कैन किया तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैसेज आ रहा है your device does not support high speed mode. यहाँ पे मैं एक बार फिर से दिखाता हूँ, ये देखिए जब मैं स्कैन कर रहा हूं तो ये देखिए your device does not support high speed mode, ठीक है। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक ऑप्शन है हाई स्पीड मोड, ये ऑन है, ठीक है। आपको इसे यहाँ से ऑफ कर देना है। ओके, ऑफ करने के बाद अब आप इसे स्कैन करिए तो ये वर्क करेगा। ये देखिए मैंने स्कैन कर लिया, ठीक है। अब देखिएगा दोस्तों, अब जो दो एप्लीकेशन है दोस्तों, एक्स शेयर का यूज करके मैं इसमें शेयर कर रहा हूं, सक्सेसफुली इस डिवाइस में शेयर हो जाएंगे। आप देख सकते हैं, देखिए शेयर हो रहा है। शेयर होने के साथ यहाँ पे ध्यान दीजिए, ये इंस्टॉल भी हो जा रहा है। ये देखिए इंस्टॉल हो गया, ओपन का ऑप्शन आ गया, और यहाँ पे देखिए इंस्टॉल हो गया, यहाँ पे भी ओपन का ऑप्शन आ गया। ओके, तो अब दोस्तों आपने देखा एक्स शेयर का यूज करके मैंने दूसरी डिवाइस से ये tecno वाली डिवाइस में एप्लीकेशन शेयर कर दिया और सक्सेसफुली शेयर भी हो गए, इंस्टॉल भी हो गए। ओके, तो अब दोस्तों इस डिवाइस का वर्क फिनिश होता है, तो अब इस डिवाइस को मैं साइड में करता हूं। ओके, अब इस डिवाइस का वर्क शुरू होता है। अब देखिए आपको इस डिवाइस में करना क्या है। अब यहाँ पे दोस्तों आपने देखा एक्स शेयर का यूज करके मैंने इन दोनों एप्लीकेशन को इसमें सेंड किया, जो कि सक्सेसफुली इंस्टॉल भी हो गया, ठीक है। आपको करना क्या है, यहाँ पे frpbypass वाला जो एप्लीकेशन है आपको इसे ओपन करना है, तो आप यहाँ से इसे ओपन कर लें। जैसे ही ओपन करेंगे दोस्तों तो कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अभी आपको करना क्या है, ऊपर की तरफ थ्री डॉट है, आप सिंपल थ्री डॉट पे क्लिक करें। उसके बाद आपको क्लिक करना है ब्राउज साइन इन पे, कैंसल ओके, तो आपको ओके पे क्लिक कर देना है, ठीक है। कुछ सेकंड वेट करिए तो यहाँ पे गूगल साइन इन का ऑप्शन आ जाएगा। ये देखिए दोस्तों, Google sign in, use your Google account. तो अब दोस्तों यहाँ पे आपके पास होना चाहिए कोई भी वर्किंग गूगल अकाउंट, और वो गूगल अकाउंट आपको यहाँ पे साइन इन करना है, ठीक है। तो मेरे पास अपना गूगल अकाउंट है, मैं सिंपल यहाँ ईमेल और फोन पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे अपना गूगल अकाउंट एंटर करूंगा। अब ये देखिए दोस्तों, गूगल अकाउंट मैंने एंटर कर लिया। अब मैं सिंपल यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा। अब मुझसे ये इस जीमेल आईडी का पासवर्ड मांगेगा। ये देखिए एंटर योर पासवर्ड का ऑप्शन आ गया, तो यहाँ पे मैं इसका पासवर्ड एंटर कर लूंगा। ओके, पासवर्ड मैंने एंटर कर लिया। अब मैं सिंपल यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक कर दूंगा। अब होगा क्या दोस्तों, ये गूगल अकाउंट सक्सेसफुली इस डिवाइस में साइन इन हो जाएगा और जैसे ही साइन इन होगा ये ऑटोमेटिकली बैक आ जाएगा। ये देखिए बैक आ गया ना, इसका मतलब गूगल अकाउंट इस डिवाइस में सक्सेसफुली साइन इन हो चुका है। ओके, अब देखिए आपको करना क्या है। अब दोस्तों यहां से आपको बैक जाना है ऐप्स वाले ऑप्शन पे, यानी कि जहां पे सारे एप्लीकेशन शो कर रहे थे आपको उस ऑप्शन पे बैक जाना, ठीक है। तो यहां से हम बैक चलेंगे, आराम से बैक जाइएगा। आपको बैक जाना दोस्तों जहां पे आपके सारे एप्लीकेशन शो कर रहे थे, ठीक है। तो यहां से हम एक एक स्टेप करके आराम से बैक जाएंगे, कोई जल्दबाजी नहीं, ठीक है। ये देखिए दोस्तों, ऐप सेटिंग वाले ऑप्शन पे आपको आना था। आप देख सकते हैं, ये देखिए सारे एप्लीकेशन यहाँ पे शो कर रहे हैं। ऐप सेटिंग वाले ऑप्शन पे आपको बैक आना था, ठीक है। अब देखिए आपको करना क्या है। अब दोस्तों एक्स शेयर का यूज करके जो दो एप्लीकेशन आपने इस डिवाइस में सेंड किया और इसमें इंस्टॉल हो गए ऑटोमेटिकली, आपको उन्हीं दोनों एप्लीकेशन को बारी-बारी अनइंस्टॉल कर देना, ठीक है। तो सबसे पहला एप्लीकेशन कौन सा है वो मैं आपको दिखा देता हूं। यहां पे देखेंगे दोस्तों तो आपको मिलेगा frpbypass, ठीक है। ये देखिए frpbypass वाला एप्लीकेशन था, आपको इसे अनइंस्टॉल करना है तो आप सिंपल इस पर क्लिक करें। ओके, यहाँ पे देखिए अनइंस्टॉल का ऑप्शन है, आप अनइंस्टॉल पे क्लिक करें, कैंसल ओके, आप ओके पे क्लिक कर दें।
ठीक है, frpbypass वाला एप्लीकेशन अनइंस्टॉल हो गया। ठीक है, सेकंड एप्लीकेशन था एंड्रॉयड 8 9 10 जी ए एम। ठीक है, तो एक चीज ध्यान दें, एंड्रॉयड 8 9 10 जी ए एम एप्लीकेशन का नाम था, लेकिन जब वो इंस्टॉल होता है ना तो वो गूगल अकाउंट मैनेजर के नाम से शो करता है। ठीक है, ये रहा गूगल अकाउंट मैनेजर। तो आप इसे अनइंस्टॉल कर दें, तो आप इस पर क्लिक करें, नीचे से अनइंस्टॉल, अनइंस्टॉल पे क्लिक कर दें और उसके बाद ओके कर दें। ठीक है, तो अब दोस्तों जो दो एप्लीकेशन हमने इस डिवाइस में इंस्टॉल किए थे सक्सेसफुली अनइंस्टॉल हो गए। अब आपको करना क्या, अब आपको सिंपल डिवाइस को रिबूट कर देना है। तो सिंपल यहाँ पावर बटन को प्रेस करिए, ओके, और डिवाइस को आप सिंपल यहाँ से रिबूट कर दीजिए, यानी कि रिस्टार्ट कर दीजिए। ये देखिए डिवाइस हमारी रिबूट हो गई। ओके, और अब आप वेट करिए डिवाइस को पूरी तरह से एक्टिव होने के लिए। दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको बता दिया tecno Spark7 का frpbypass करने का तरीका, बिल्कुल लेटेस्ट, बिल्कुल इजी तरीका। इस वीडियो को देखकर withoutpc विदाउट लैपटॉप घर बैठे बैठे आप अपने tecnospark7 का frp यानी कि Google account without PC without laptop bypass कर पाएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ दोस्तों आप मुझे जरूर सपोर्ट करिए, क्योंकि मुझे आपके सपोर्ट की जरूरत है। मुझे सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए और ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए आप हमारे YouTube Channel को जरूर सब्सक्राइब करिए, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करिए। अगर दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो के बारे में आप अपनी राय कमेंट करके मुझसे जरूर शेयर करिए। तो अभी ये देखिए डिवाइस हमारी रिबूट होकर पूरी तरह से एक्टिव हो गई। ठीक है, अभी आपको करना क्या, अब आपको सेटअप करना है। तो चलिए सेटअप करते हैं। तो इसके लिए सिंपल हम स्टार्ट पे क्लिक करेंगे, ओके, और अब कुछ सेकंड वेट करिए। अभी देखिएगा दोस्तों जो गूगल अकाउंट हमने इस डिवाइस में ऐड किया था, यहाँ पे अकाउंट एडेड का मैसेज आएगा। ठीक है, यहाँ से सिंपल हम नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, ओके, यहाँ से स्किप करेंगे। ठीक है, अ, ये बॉक्स है तो आपको सिंपल इस बॉक्स को चेक करना है, नेक्स्ट करना है। अब देखिएगा अकाउंट एडेड का मैसेज आ जाएगा और जो गूगल अकाउंट हमने इस डिवाइस में ऐड किया था वो यहाँ पे शो करेगा। कुछ सेकंड वेट करिए, बिल्कुल भी वीडियो को स्किप नहीं करिएगा, जैसा मैंने बताया बिल्कुल same to same steps follow करिए। यहां से हम डोंट कॉपी करेंगे, ओके, और ये देखिए दोस्तों मैंने आपको बताया ना, ये देखिए अकाउंट एडेड का मैसेज आ गया और आप देख सकते हैं ये जीमेल आईडी हमने इस डिवाइस में ऐड की थी जो कि सक्सेसफुली इस डिवाइस में ऐड हो चुकी है। ओके, अब देखिए, अब सिंपल आप नीचे से नेक्स्ट कर दें, ओके, यहां से मोर करें, मोर एक्सेप्ट, यहां से आप सिंपल नो थैंक्स कर दें, यहां से फिर से आपको नो थैंक्स पे क्लिक करना है, यहां से इस ऑप्शन को स्किप एनीवे पे आपको क्लिक करना है, ओके पे क्लिक करें और ये देखिए फाइनली स्टार्ट का ऑप्शन आ गया, आप स्टार्ट पे क्लिक कर दें। कुछ 8 सेकंड तक आपको वेट करना है, उसके बाद आप देखेंगे आपकी डिवाइस tecno Spark7 पूरी तरह से एक्टिव हो जाएगी और डिवाइस का frp पूरी तरह से डिसेबल हो जाएगा, डिवाइस आपकी पूरी तरह से अनलॉक हो जाएगी। और ये देखिए दोस्तों फाइनली आप देख सकते हैं हमारे डिवाइस tecno Spark7 इसका frplock यानी कि गूगल अकाउंट लॉक पूरी तरह से डीएक्टिवेट हो गया और डिवाइस हमारी पूरी तरह से अनलॉक हो गई। ओके, तो दोस्तों ये पूरा फुल प्रोसेस है tecnospark7 का frpbypass करने का, यानी कि डिवाइस का गूगल अकाउंट लॉक रिमूव करने का। ये वीडियो आपको कैसी लगी, ये ट्रिक आपको कैसा लगा, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो के लास्ट में दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट मैं करूंगा, अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ दोस्तों आप मुझे सपोर्ट करिए, क्योंकि मुझे आपके सपोर्ट की जरूरत है। मुझे सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल न भूलें और ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए आप हमारे YouTube Channel को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.